जय हिंद साथियों, Navodaya Stars Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम rajasthan patwari भर्ती के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, patwari भर्ती के जो डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट की प्रक्रिया है वो पूर्ण हो चुकी है और अब आपकी joining बाकी है। तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं जो आपके कुछ महत्वपूर्ण डाउट है या आपके जो काफ़ी सारे कमेंट मुझे प्राप्त हुए हैं उनका सोल्यूशन मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। जैसा कि आपने कहा था कि डॉक्यूमेंट्स के बारे में पहला तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई जो डीवी होगा डिस्ट्रिक्ट में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। उसके बाद जो काफ़ी सारे ज़्यादा कमेंट मुझे प्राप्त हुए हैं वो है सेटलमेंट डिपार्टमेंट के बारे में कि भाई सेटलमेंट डिपार्टमेंट क्या कार्य होते हैं, कहाँ आपको joining मिलेगी, कहाँ आपकी ट्रेनिंग होगी, इस बारे में। तीसरा जो हम कवर करेंगे वो पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल सर्टिफिकेट के बारे में, यानी कि कितना पुराना होना चाहिए और कहाँ से आपको बनवाना है। चौथा जो बैंक अकाउंट के बारे में कि भाई आपको कौन सा बैंक अकाउंट, सैलरी अकाउंट आपका लगेगा वहाँ। और फिर पांचवी बात करेंगे हम डिस्ट्रिक्ट चेंज के बारे में, यानी कि ट्रांसफ़र के बारे में कि भाई आपका डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट चेंज हो सकता नहीं हो सकता, या आपका ट्रांसफ़र कब तक होगा। और छठा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो एक्सटेंशन से संबंधित, यानी कि काफ़ी सारे लोग हैं जिनकी बीएड वगैरह चल रही हैं तो उनका क्या होगा, इस बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और patwari भर्ती से संबंधित समय संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो करेंगे सेटलमेंट डिपार्टमेंट के बारे में। तो सेटलमेंट डिपार्टमेंट की अगर बात की जाए तो इसका जो मेन ऑफिस, हेड ऑफिस है वो जयपुर में है। सेटलमेंट डिपार्टमेंट के अगर कार्य की हम बात करें तो लगभग इसका ऑफिस वर्क रहता है, ओनली ऑफिस वर्क ही रहता है लगभग। अब बात की जाए कि भाई सेटलमेंट डिपार्टमेंट का जो कार्यालय है वो जयपुर में है और इसकी जो joining मिलती है वो लगभग चौदह या पंद्रह डिस्ट्रिक्ट में ही मिलती है। सभी ज़िलों में मतलब इसकी joining नहीं मिलती है। लगभग चौदह पंद्रह ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ इसके ऑफिस बने हुए हैं जहाँ आपको joining मिलेगी। और ये नीचे मैं कॉन्टैक्ट दे रहा हूँ, इस नंबर पर आप संपर्क करके और सेटलमेंट डिपार्टमेंट की संपूर्ण जानकारी आप जुटा सकते हो। आगे हम बात करते हैं हम कॉलोनाइजेशन के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा patwari में एक कॉलोनाइजेशन का भी डिपार्टमेंट है, उसमें भी कुछ वैकेंसीज अलॉट की गई है। जो कॉलोनाइजेशन का जो डिपार्टमेंट है वो है हमारा बीकानेर में। जो rajasthan का कॉलोनाइजेशन डिपार्टमेंट है वो है बीकानेर में। इसका मेन हेड ऑफिस है वो बीकानेर में है और इसकी लगभग पोस्टिंग बीकानेर में ही आपको दी जाती है। और ये कॉन्टैक्ट नंबर मैंने यहाँ इसके भी दिए हैं जहाँ आप कॉन्टैक्ट करके इसका ऑफिशियली साइट पर आप बात कर सकते हो। अब बात करेंगे डॉक्यूमेंट्स के बारे में, यानी कि जब आपका डिस्ट्रिक्ट में डॉक्यूमेंट्स होगा तो उसमें आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। तो पहली अगर बात की जाए तो आपको लेके जाने हैं सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो आप वहाँ अजमेर ले गए थे राजस्व मंडल में डीवी के लिए, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल साथ में ले जाने हैं। दूसरी आपको एक ले जाना है पुलिस वेरिफिकेशन। अब पुलिस वेरिफिकेशन में काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि हमने पहले से बना रखा है तो वो लेके चला जाए। तो देखो भाई, जहाँ तक हो पिछली भर्ती में ही लोगों ने कहा ऐसे ही किया था, पुराना ले गए थे तो उनको वापस नया बनाना पड़ा था। तो आप क्या करना कि जहाँ तक हो सके, जैसे आठ तारीख को आपको मतलब joining मतलब आपकी जो इशू किया जाएगा आदेश, तो आठ तारीख के बाद ही बनाओ तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
और यहाँ आपका तीन चार महीने पुराना है तो चल सकता है, ठीक है। और अगर आप आठ तारीख बाद बनवाओ तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसी प्रकार मेडिकल की बात करें, मेडिकल सर्टिफिकेट, या आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना है, ये आठ तारीख बाद ही बनवाना है। यानी कि जैसे आज आठ तारीख है तो आपका आदेश आज जारी कर दिया जाएगा, तो आप आज के बाद कभी भी अपने जो जिला मुख्यालय का जो हॉस्पिटल है उसमें जाकर आप मेडिकल बना सकते हो। ये आप जहां आपको डिस्ट्रिक्ट अलॉट हुआ वहां भी बना सकते हो, और जहां आपका होम डिस्ट्रिक्ट है वहां से भी बना सकते हो। किसी भी जिला मुख्यालय के अस्पताल से आप मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हो, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट्स आपको साथ लेके जाने हैं। अब आगे बात करते हैं हम ट्रेनिंग की कि भाई आपकी ट्रेनिंग कब से शुरू होगी। तो ट्रेनिंग की बात की जाए तो आपकी ट्रेनिंग ये जो उन्होंने नोटिफिकेशन दी थी उसके अंदर बाकायदा उन्होंने दिया था आपकी ट्रेनिंग अठारह सात दो हज़ार बाईस, यानी कि अठारह सात दो हज़ार बाईस को आपको joining करनी ही है किसी भी हाल में, ठीक है। आगे हम बात करते हैं अब एक्सटेंशन की, यानी कि काफ़ी सारे भाई बंधु के मुझे कमेंट प्राप्त हुए हैं कि सर हमारे बीएड फाइनल ईयर है, अब हमारा क्या होगा, हमारे एमए चल रही है सर, अब हम क्या करें, ज्वाइन करें या हमारा क्या होगा बाद में, हमारी बीएड वैलिड होगी नहीं होगी। तो एक्सटेंशन से अगर बात की जाए एक्सटेंशन की, तो जैसा कि आपको पता होगा आपकी डेट दी गई है कि भाई ग्यारह से पंद्रह तक लगभग आपका डीवी है, तो आप वहाँ डीवी में जाओ कलेक्ट्रेट में, उस समय एक एप्लीकेशन लेते जाना और कलेक्टर सर से आप बात कर सकते हो कि बस सर हमारे ये ऐसे ऐसी समस्या है, हमारे बीएड चल रही है, तो उन्हें अवगत करा सकते हो। तो वो जो भी आपकी रियायत होगी एक्सटेंशन संबंधित वो उसी समय बताएंगे। मतलब आपको डीवी के लिए जाना ज़रूरी है, तभी आपको पता चलेगा एक्सटेंशन से संबंधित, ठीक है। आगे बात करें joining Letter की कि आपके joining आदेश कब तक जारी कर दिए जाएंगे, तो जो joining आदेश है वो आठ सात दो हज़ार बाईस यानी कि आज आपके joining Letter है वो जारी कर दिए जाएंगे। ये आपको कहाँ से डाउनलोड करने हैं या कहाँ मिलेंगे, तो ये आपको एक तो डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर जो आपका डिस्ट्रिक्ट अलॉट हुआ उसकी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। और अगर आप मुख्यालय के नज़दीक हो, डिस्ट्रिक्ट के नज़दीक हो, तो वहाँ जाकर भी आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। और जो सेटलमेंट डिपार्टमेंट वाले हैं उनके जो ये joining आदेश है वो उनको सेटलमेंट डिपार्टमेंट की ऑफिशियली वेबसाइट पर ही मिलेगी। आप गूगल में जा गूगल जाकर सेटलमेंट डिपार्टमेंट की ऑफिशियली वेबसाइट सर्च करना, वहाँ आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना joining Letter download कर सकते हो। फिर बैंक अकाउंट की बात कर जाए, कुछ कमेंट मेरे पास इस बारे में भी आए हैं कि सर कौन सा बैंक अकाउंट लगेगा। तो आपका अगर किसी गवर्नमेंट मतलब बैंक में अकाउंट है तो चलेगा, और अगर आप नया अकाउंट खुलवा रहे हो, पहले से आपका अकाउंट नहीं है, तो जहाँ तक हो सके आप एसबीआई में ही अपना अकाउंट खुलवाने की कोशिश करें, या फिर अन्य कोई गवर्नमेंट बैंक का होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर एसबीआई में है तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर आप नया बैंक अकाउंट खुलवाते हो तो एसबीआई में ओपन करवाने की कोशिश करें, ठीक है। अब बात करें हम डिस्ट्रिक्ट चेंज और ट्रांसफ़र के बारे में, यानी कि काफ़ी सारे लोगों को जो होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिले हैं तो वो चाह रहे हैं कि भाई हमारे डिस्ट्रिक्ट चेंज हो जाए। तो अभी जो देखा जाए वर्तमान में तो डिस्ट्रिक्ट चेंज होने के काफ़ी कम चांसेस है। अगर आपका कोई म्यूचुअल मिलता है तो वो अलग चीज़ है, बाकी आपके जो ट्रांसफ़र है वो आपको पता होगा प्रोबेशन पीरियड के बाद ही होता है। जब आपका दो साल का प्रोबेशन पीरियड ख़त्म हो जाएगा उसके बाद ही होता है। वैसे अगर देखो भाई बंधु, आपको जो भी मिला है वो rajasthan ही मिला है, rajasthan से बाहर तो आपको कहीं भेज नहीं रहे। और होम डिस्ट्रिक्ट में तो आप वैसे जीवन भर रहना है, कहीं बाहर मिला है तो कुछ ही दिन वहाँ रहकर उस डिस्ट्रिक्ट का कल्चर देखो, वहाँ का मौसम वातावरण को जानो, ये आपके लिए अच्छा मौका है। तो दो साल में कुछ नहीं होने वाला, दो साल में छः महीने की तो ट्रेनिंग होगी, बाकी बचा है डेढ़ साल वो आराम से उस डिस्ट्रिक्ट में गुजारो, बाद में आपका ट्रांसफ़र आराम से हो जाएगा। क्योंकि बाद में जैसा कि आपको पता होगा patwari की वैकेंसी दो तीन साल में आती है, उस हिसाब से आपके डिस्ट्रिक्ट में पोस्ट खाली हो जाएगी और आपको वहाँ आराम से आप ट्रांसफ़र ले सकते हो दो साल बाद। अब आगे जो बात करते हैं हम, वही डिस्ट्रिक्ट एक्सचेंज की बात हो गई। अब आगे जो मैं बताऊँ आपको, पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल से संबंधित मैंने आपको बता ही दिया, और joining Letter आपको कहाँ से डाउनलोड करने मैंने बता ही दिया है। और जो भी आपके डाउट है वो आप मुझे कमेंट कर देना ताकि मैं उनका सॉल्यूशन जल्दी से जल्दी आपको दे सकूँ। और ये वीडियो अच्छा लगा आपको तो लाइक शेयर करना, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।